हलो आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल समगर ग्यान में बैशनो सर के तरफ से बहुत बहुत स्वागत है आज की वीडियो में हम यह सीखने वाले हैं कि हम अपने मुबाइल के माध्यम से किसी भी कक्छा का किसी भी विसय का प्रश्न बैंक कैसे डाउनलोड करेंगे तो चले वीडियो को सुरू करते हैं यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले पेल आइकान को जरूर दबा दे तो चले प्रश्न बैंक डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहला काम क्या करना है अपने मोबाइल पर कोई भी एक ब प्राउजर को ओपेन कर लेते हैं फिर इसके बाद आपको सर्च बार में लिखना है विमर्स पोर्टल MP यहां पर हम लिख देते हैं विमर्स पोर्टल MP लिख करके जब आप सर्च करेंगे तो इस तरह से आपको मोबाइल के स्क्रीन पर दिखाई देगा अब आपको यहां पर क्या करना है ऍजामेनेशन डीटेल यहां पर आपको टच करना है तो कुछ इस तरह से आपको मोबाइल के स्क्रीन पर दिखाई देगा अब यहां पर देखे Class Name तो यहाँ पर आपको टच करना है और यहाँ से आपको अपनी कक्षा चुनना है कि आप किस कक्षा का प्रशन बैंक डाउनलोड करना चाहते हैं यदि आप कक्षा 9 का प्रशन बैंक डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप कक्षा 9 पर टच करेंगे तो इस तरह से आपको तो आपको एस तरह से कख्षा ग्यारा के सभी प्रश्ण बैंक दिखाई करना है तो आपको इस तरह से कख्षा चाह करतें एक कुछा का प्रश्ण बैंक दिखाई देंगे तो यहाँ पर दिखिए class name पर आपको touch करना है और यहाँ से आपको किसी भी एक कक्षा को select कर लेना है जिस भी कक्षा का आपको person bank चाहिए जैसे मान लिजे हम कक्षा 10 पर touch कर देते हैं तो कुछ इस तरह से आपको कक्षा 10 के सभी विषय के person bank दिखाई देंगे अब आपको जिस भी से का person bank download करना है आप उस भी से का person bank download कर सकते हैं जैसे मान लिजे हम कक्षा 10 हिंदी का person bank download करना चाहते हैं तो हम यहां पर question bank के सामने हिंदी विषय के सामने click to view पर touch करेंगे तो कुछ इस तरह से notification दिखाई देगा आपको download पर touch करना है यदि आपके mobile पर नहीं दिखाई देता है तो वो direct download हो जाएगा फिर इसके बाद आप से पूछा जाएगा कि आप किस app के माध्यम से उस PDF file को open करना चाहते हैं तो आपको कोई भी एक app open कर लेना है हम यहाँ पर आप इस suite को open कर लेते हैं यदि आपके पास कोई apps ना हो तो आप add of reader download कर सकते हैं तो देखिए कुछ इस तरह से आपके सामने प्रशन बैंक सतर दो हजार बाइस तेज कक्षा दसमी विशय हिंदी का download हो गया है तो इस प्रकार से आप सभी विशय का प्रशन ब नहीं दे रहा है तो आपको क्या करना है जिस ब्राउजर से आपने download किया है तो वहां पर आपको corner पर तीन लाइन दिखाई दे रहे होंगी यहां पर आप टच करेंगे और यहां पर दिखिए downloads यहां पर आपको टच करना है तो इस तरह से देखिए जो भी प्रशन बैंक हम download करेंगे तो यहां पर download पर दिखाई देंगे यदि आपको प्रशन बैंक download करने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कात आ रही हो आप comment करिएगा हम जरूर आपकी मदद करेंगे और परिच्छा की बहुत ही अच्छे तरह से तर्यारी करिए और परिच्छा में अच्छे अं को बहुत है